बारिश की बेरुकी से एक और जहां वाइरल इंफेक्शन फैल रहा है तो वहीं दूसरी ओर कोरोना वाइरस भी अपना दैरा बढ़ाता ही जा रहा है आपको बता दें कि मंगलवार को भी जिले में 135 नए पॉजिटिव मिले जो कि पिछले पार्च महीनों के बाद सबसे अधिक संक्रमित संख्या बताई जा रही है इस दोरार सभी नागरिकों से साबधानी और सतरिक्ता बरतनी की अपील की जा रही है बारिश की बेरुखी से एक और जहां वाइरल इंफेक्शन फैल रहा है तो वहीं दूसरी और कोरोना वाइरस भी अपना दाहरा बढ़ाता ही जा रहा है इस पेच जीले में 135 ने पॉजिटिव मिले पिछले पांच मेहने के बाद सबसे अधिक संक्रमित मिले हैं इसके साथ ही प्रशासन की भी चिंता बढ़ गई है नागरिकों से साबधानी और सतर्गता बरतने की अपील की गई है कभी बारिश कभी उमस की वज़े से पहले ही जिले भर में वाइरल इंफेक्शन ने लोगों को हलाकान कर रखा है वहीं कोरोना भी बढ़ता ही जा रहा है जिस गती से रफतार बढ़ती ही जा रही है उससे लग रहा है कि अब वाइरस की गती दुगनी हो गई है जिले में कुल 1888 लोगों की जाची गई इनमें 635 लोगों में संक्रमन की प्रिस्टी हुई इनमें सेटी के 82 और ग्रामीन में 53 संक्रमित मिले जबकि 65 लोग कुरोना से मुक्त भी मिले इन बेसे न्यूस के लिए कैमरा परसन सुभाज बुटले के साथ रूपा पंडित के रिपोर्ट